हेलो नमस्कार दोस्तों, सब्सक्राइब कीजिए रोहित सांगवान चैनल को और साथ में बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन पहुंचे सबसे पहले आप तक।
हेलो नमस्कार दोस्तों, आज के video में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। पहले तो आप सभी का धन्यवाद कि आप चैनल को इतना सपोर्ट करते हैं, लाइक करते हैं। और आज की video में हम बात करेंगे हमारे पशु गाय या भैंस का हम कैसे पता करें कि वो गाभिन ठहरा है या नहीं ठहरा है। तो वैसे तो इसमें काफ़ी कुछ कॉमन पहचान होती हैं जिसको हम देख के अंदाज़ा लगा लेते हैं कि हमारा पशु गाभिन ठहर गया या गाभिन नहीं है। लेकिन कई बार ये कॉमन पहचान भी हमें धोखा दे जाती हैं और पशु जब छः महीने, तीन महीने या इससे ज़्यादा सात आठ महीने बाद दोबारा हिट में आता है, जब हमें पता लगता है कि हमारा पशु गाभिन नहीं है। तो आज की video में दो ऐसे हम तरीकों के बारे में बात करेंगे जिससे हम अपने घर पे ही अपने पशु का बगैर किसी डॉक्टर की मदद से या अन्य किसी खर्च से हम ये पता कर पाएंगे, और वो भी निश्चित रूप से कि हमारा पशु गाभिन है या नहीं है। तो देखिए, यदि हम पहले कॉमन पहचान के बारे में बात करें तो जो भी गाय या भैंस जब हिट में आती है तो उससे पहले वो डोके करता है। और डोके मैं यहाँ किसको बोल रहा हूँ, जैसे पशु पावस में आता है दूध निकालते टाइम, तो उस टाइम जो थन होते हैं तो उस टाइप के थन वो पूरे दिन रखता है और वो दो से पाँच सात दिन तक भी ऐसे रखता है। और वो टाइम अंतराल पूरा होने के बाद दो से पाँच दिन के बाद फिर पशु हिट में आता है। और जब पशु हिट में आता है तो हम उसको सांड से गाभिन करवा लेते हैं या एआई मेथड से हम उसको गाभिन करवा लेते हैं। और ये गाभिन करवाने के बाद अगले दिन पशु या कोई पशु तीसरे दिन तक भी मोटी जो है वो दर्द देता है, डिस्चार्ज देता है, यानी कि मोटी दर्द मैं जिसको बोल रहा हूँ वो एक गाढ़ा डिस्चार्ज है, लगभग दूध जैसे सफ़ेद रंग का मोटा और गाढ़ा, तो पशु ऐसा डिस्चार्ज देता है। और उसके बाद लगभग पाँच से सात दिन बाद फिर से डोके देता है और वो डोके भी पाँच से सात दिन तक चलते हैं। और उसके बाद इक्कीस से छब्बीस के दिन के दौरान वो पशु हिट में नहीं आता है तो ये संकेत है कि आपका पशु गाभिन है। लेकिन ये संकेत हमेशा सही भी नहीं रहता, कुछ परसेंट जो पशु हैं वो इसमें हम देखते हैं कि पहचान तो लगभग ऐसी ही है, लेकिन उसके बाद तीन महीने बाद या छः महीने बाद या सात आठ महीने बाद जब दोबारा से हिट में आता है, जब हमें पता लगता है कि वो गाभिन नहीं है। तो आज की video में हम दो ऐसे तरीकों के बारे में बात करेंगे जिससे हम निश्चित रूप से पता लग पाएगा लगा पाएगा हमें कि हमारा पशु गाभिन है या नहीं है। तो इसके लिए आपने क्या करना है, पहला तरीका, जब पशु आपका पशु गाभिन हो जाए दो से ढाई महीने का या इससे ज़्यादा का हो तो और भी अच्छा है। वैसे दो महीने में जब आप ये तरीका अप्लाई करोगे तो हो सकता है मे बी बहुत ही कम चांस है कि वो उसमें सही सही एक्यूरेसी न आ पाए, लेकिन ढाई महीने का होगा या इससे ज़्यादा होगा तो उसमें कन्फर्म आपको संकेत मिल जाएगा। तो उसके लिए आपने क्या करना है, सुबह सुबह जब आपका पशु उठता है, जब आप उसके पास जाते हो उसका हरा चारा या दाना डालने के लिए या दूध निकालने के लिए, तो पशु उस टाइम पेशाब करता है तो आपने उस पेशाब को सुबह सुबह जो आपके पशु ने पेशाब किया है उसको आपने किसी बड़े बर्तन में इकट्ठे कर लेना है। और वो इकट्ठा करना वो डायरेक्ट आपको उस बर्तन में होना चाहिए, ये नहीं है कि पशु ने नीचे पेशाब कर दिया और आप उसको बाद में उसको कलेक्ट कर रहे हो, तो उसके मामले में फिर ये जो है आपका जो तरीका वो काम नहीं करेगा। तो आपने सुबह सुबह आपके पशु का जो पेशाब है वो किसी एक बर्तन में इकट्ठा करना है और वो इकट्ठा करने के बाद आपने सरसों का तेल लेना है और उसकी केवल तीन चार बूंद ही आपने उसमें डालनी है। और वो तीन चार बूंद डालने के बाद वो यदि तेल छोटे छोटे दाने बन के बिखर जाता है तो इसका मतलब आपका पशु गाभिन नहीं है। और यदि आप ये जो तीन चार बूंद इसमें सरसों के तेल की डालते हैं और वो सारा तेल इकट्ठा हो जाता है एक बूंद की तरह, जैसे आपका ये जो पाँच रुपये का सिक्का है इस साइज़ का गोल गोल आकार में एक स्थान पे इकट्ठा हो जाता है, तो इसका मतलब ये संकेत है कि कन्फर्म आपका पशु गाभिन है। तो ये तो हो गई पहले तरीके की बात। अब बात करेंगे हम दूसरे तरीके की। तो इसमें आपने क्या करना होता है, जब आपका पशु दो से तीन महीने के दौरान का गाभिन हो जाता है, यानी कि आप लगभग अप्रोक्सीमेट मान के चले तो ढाई महीने का का आपका जो पशु गाभिन हो जाता है, तो उस टाइम आपने सुबह सुबह पशु के खाली पेट आपने उसके पेट का नाप लेना होता है और वो नाप आप किसी फीते से ले सकते हैं या फिर किसी रस्सी से भी ले सकते हैं। आपने क्या करना है, सुबह सुबह पशु के खाली पेट आपने उसके पेट का नाप लेना होता है और उसको नोट करके रख लेना है। यदि फीते से नापते हैं तो उसका जो नाप आया वो रख लेंगे और यदि आपने रस्सी से नापा है तो उस रस्सी को उतना काट लेंगे या फिर वहाँ एक गांठ लगा के उसको निश्चित स्थान पे रख देंगे। और अगले 25 से 30 दिन के दौरान आपने फिर सुबह सुबह पशु के खाली पेट ही पेट का नाप एक बार दोबारा से फिर लेना है। और यदि इन 25 तीन दिन के दौरान आपने जो ये दूसरा नाप लिया है तो इस दूसरे नाप में पेट का नाप यदि दो इंच या इससे ज़्यादा बढ़ जाता है तो कन्फर्म आपका पशु गाभिन है। तो उम्मीद है आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी और आपने इस मेथड को अच्छे से पहचाना होगा और उम्मीद है आप इसको लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करेंगे और चैनल से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन पहुँचे सबसे पहले आप।